दीदेखे आज का हमारा टोपित जो है आज हम पड़ने बाले हैं बाक्य παग्य के ऐसे होता है इसको आप आसांनिशे कर सकते हैं ठीक्ए इसमें जितने भी पिरसन आते हैं वह किस तरीके का से हैं चली आज हम देखने वाले यह यूपी ट्रिपल से की एक्जाम के लिए आपके मौश्ट होने वाले हैं ठीक है और उससे पहले अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेजिए जिससे कि आने वाले किसी भी नोटिपिकसिन के भी पता चलता रएक चलिया सुरूब बात करते हैं पहले सिते अफसर के इसमें बाग के दिया होता है उसके लिए हमें एक सब्सक्रादा नहों नहीं सब्सक्राइब नाते Хै कर्के बदल जाने वालाrangन किया होता है अबका यह प elemento आप Champion हम अपसरवादी कि आकास में उड़ने वाला नपचर क्या होता है नपचर ठिक है अगे होने वाला आगे होने वाला क्या होता आपका भावी कहते हैं कि भावी आगे होने वाला क्या होता है भावी अभी अभी जर्म लेने वाला क्या होता है नवजात ठीक है अभी अभी नया नया जर्म जिसने पहली बार जर्म लिया हो तो उसे क्या बोलते है नवजात ठीक है एतिहासिक युक्के पूर्फ क्या आता है उसे बोलते है प्रेग्यतिहासिक ठीक है कोने मारना किसी प्रारी को ने मारना क्या कलाता है आपका अहिंसा क्या कलाता है अगला गंगा का पुत्र क्या कहलाता है गंगे गंगा का पुत्र क्या कहलाता है गंगे चार वेदों को जानने वाला चार वेदों को जानने वाला क्या होता है आपका चत्रुवेदी ठीक है क्या होता है चत्रुवेदी चार उर की सीमा क्या कलाती है आपकी चोहदी जो कभी नश्टने हो वो क्या होता आपका अनस्वर जो छमा के योग्य हो वो क्या होता है छम्मिय जो कम बोलता हो जो कम बोलता हो वो क्या होता है मितभासी ठीक है क्या होता है मितभासी जो देखने योग्या हो जो देखने योग्या हो क्या होता है अपका उसे कहते हैं दर्सनी है ठीक है जो कुछ ने करता हो जो कुछ ने करता हो उसे कहते हैं एकर्मणी है ठीक है जो पुत्र गोध लिया ह हो जो पुत्र गोध लिया हो से बोलते हम दत्तक क्या कहते हैं दत्तक कि जो कुछ नहीं जानता हो ठीक हẳologia है झानता हो से कहते हैं अग है ठीक है जलिए और आगे देखिए आगे ले करी जाए तो पूत्र का फूत्र को क्या बोलते हैं पूत्र का फूत्र होता है हमारा पोत्र क्या होता है पोत्र ठीक है तो यह इसकास हो गया कि ऐसे ही आगे अगर हम बात करें और सब्दों की देखें कि पूरब की दिसा क्या क्या लाती है पूरब दिसा पूरव दिसा पूरव दिसा क्या कलाती है आपकी इसान क्या कलाती है पूरव दिसा क्या कलाती है प्राची ठीक है पूरव दिसा क्या कलाती है प्राची और अगर हम बात करें पच्छिम दिसा की तो पच्छिम दिसा क्या कलाती है आपकी पूरव और उत्तर के बीच की दिशा उत्तर के बीच की दिशा बीच की दिशा की अगर बात करें तो ये क्या कहलाती है हमारी ये कहलाती है आपकी इसान क्या कराती है इसान ठीक है पूरव और उत्तर के बीच की दिशा अगर हम बात करें दे कि पिता की पिता क्या होते हैं पिता के पिता डीन वारे पिता महां ठीक है अगर हम बात करें और अगले सब्दों की देखे जैसे हमने सब्द लिया भलाई चाहने वाला भलाई चाहने वाला को क्या कहते है हम भलाई चाहने वाला ठीक है भलाई चाहने वाला भलाई चाहने वाला क्या कहेंगे हम इसे कहेंगे हम देखे हितेसी क्या कहेंगे हितेसी तो यह उसके लिए हो गया अगर बात करें मचली मारने काटा क्या गला देखें मचली मारने का काटा क्या गलाता है मचली मारने का काटा मारने का काटा जिससे मचली मारते तालाबों में तो उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं बडिस ठीक है ऐसे ही अगर बात करें दीखे जो लोटकर आया हुआ क्या कहलाता है लोटकर आया हुआ लोटकर आया हुआ लोटकर आया हुआ होता है अपका पिरतियागत क्या होता है पिरतियागत क्या कहेंगे इसे पिरतियागत ठीक है दीखे अगर अगले सब्द की बात करें, लाब की इच्छा क्या कहलाती है, लाब की इच्छा, ठीक है, लाब की इच्छा के लिए एक सब्द आपका क्या होगा, इसके लिए होगा, लिपसा, क्या होगा, लिपसा, ठीक है, ऐसे ही अगर हम आगे बात करें देखें, अगर देखें, बिश्णू का चक्र देखें बिश्णू का चक्र क्यों क्या कहते हैं एक जैसे कहते हैं कि बिश्णू का चक्र तो बिश्णू के चक्र को क्या कहा गया है बिश्णू का चक्र बिष्णू के चक्र को कहते हैं हम सुदर्शन कहते हैं सुदर्शन चक्र तो वो क्या है बिष्णू का चक्र ऐसे ही आगे बात करें हम देखे बिष्णू की तलवार अगर बात करें अगले सब्द की बिष्णू की तलवार ठीक है बिष्णू की तलवार बिष्टू की अगर तलवार की बात कर जाए तो बिष्टू की तलवार क्या कहलाती है आपकी यह कहलाती है आपकी ननदक ट्रीक है का कहलाती है ननदक ऐसे ही अगर बात करें सूर्यद से पहले का समय क्या कर लाता है सूर्यद सूर्यद से पहले का समय ठीक है पहले का समय सूर्व में के कलाता है आपका ये कलाता है उसा काल चिक है अगर बात कर देखे अगर हम बात करने देखे शिक्के ढालने का कार खाना क्या कलाता है तो सिक्र डालने कार खाना क्या क्लाता अब का टकसाल क्या क्लाता है टकसाल ठिक है कि अब हान के अगर ओर सब्द ले ले तिक झाहाँ उत्तर्वार पूर्व के जिसा आपके क्या GleichStop इसन ठीक माने आपको पहले बताया थहाँ अगर यहां पर बात करें पूर्व और धक्षिण के मद्य की दिशा मद्य की दिशा ठीक है तो पूर्व और दक्षिन के मद्य की दिशा की बात करें तो ये क्या कलाती है आपकी ये कलाती है आगने ठीक है ये क्या कलाती है आगने ठीक है ये क्या कलाती है आपकी आगने है ठीक है अगर बात करें इसमें अगर यहाँ पर अगर दकशिन पर पच्छिम के मध्य की दिसा की बात करें देखें दकशिन लिए कैसे बात करें हैं अगर बात करें पच्छिम आपको ही दिसा दीखें अगर बात करें पच्छिम की बाई भी है क्या कलाती है बाई भी है ठीक है तो यह आपकी दिशा हो गई ठीक है अगर हम बात करें देखे ए बिवाहित महिला को क्या कहते है ए बिवाहित महिला को हम क्या कहेंगे ए बिवाहित महिला को क्या कहेंगे अगर इसकी बात करें ए बिवाहित महिला ए बिवाहित महिला कहलाती है हमारी अनूडा क्या कहलाती है अनूडा ठीक है क्या कहलाती है अनूडा ठीक है अगर बात करें नब विवाहित महिला को क्या कहेंगे हम ठीक है नब विवाहित नब विवाहित महिला तो नब विवाहित महिला होती है हमारी नबोडा क्या होती है उसे कहते हैं नबोडा ठीक है तो यह हमारे बहुत सारे सब्द इस तरीके से इसमें आ जाते हैं ठीक है आगे और सब्द की बात कि देखे अगर हम कहें देखे सरकार के दवारा बनाए गए नियम क्या कल आते हैं एक सब्द आता है अधी नियम आपने सुना होगा ठीक है तो सरकार के द्वारा बनाए गए नियम ठीक है बनाए गए नियम क्या कलाते हैं तो ये कलाते हैं आपके अधी नियम क्या कलाते हैं अधी नियम ठीक है ऐसे ही बात करें हैं आगे भासर देने में जो चतुर होता है दीके जो भासर देने में चतुर हो तो उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं हम बाक पटू क्या कहते हैं बाक पटू ठीक है उसे कहते हैं बाक पटू ठीक है ऐसे ही अगर हम बात करें देखे जैसे देखे एक सब जिसे हम रिसिया आस्रम बोलते हैं तो आस्रम कि क्या होता है आस्रम होता है रिसियो के रहने का इस्तान देखे रिसियो के रहने का इस्तान को क्या बोलेंगे हम अगर बात करी जाए रिसियो के रहने का इस्तान रिसियो के रहने का इस्तान ठीक है रिसियो के रहने का इस्तान क्या कलाता है आपका ये कलाता है आस्रम क्या कलाता है आस्रम ठीक है क्या कलाता है आस्रम ठीक है ऐसे ही बात करें हाथ से लिखा हुआ ठीक है, तो हास से लिखा हुआ है, क्या बोलते हैं, हस्त लिखित, ठीक है, क्या बोलते हैं, हस्त लिखित, ठीक है, हस्त लिखित, तो क्या करलाता है वो, हास से लिखा हुआ, ठीक है, तो बहुत सारे सब्थ इसमें हो जाते हैं, घ्यान देने वाले को क्या बोलते हैं, जो घ क्यां डेने वाला क्या होता ग recordings ने वाली क्या होती टिक क्या होती है क्या होती है जांडा टिक के तो बहुत सारे सब्द आ जाते इस तरीकर से यह मैंने प्रक्टिस सेट हमारा दस आपका 10 जून से स्टार्ट होगा और जब तक आपकी परिक्चा होगी लगवक्स 15-16 प्रक्टिस सेट हम आपको करा देंगे हर चैप्टर सम्मांदित यतनी भी क्युस्तन उसमें आते होंगे चैप्टर 22 उसको करा देंगे ठीक है चलिए फिर मिलत अगले टॉपिक के साथ जब तक के लिए धन्यवाद कर दो दो जब तक के लिए मैं।